नमस्ते, मैं सविता और स्वागत है मेरे ऑनलाइन क्लासेस पर। इस क्लास में आपको दिखाऊँगी कैसे jeans की लंबाई बदलते हैं असली हेम रखते हुए। तो चलो शुरू करते हैं। jeans की असली हेम एक अनोखे ही रूप होता है और अगर आप बस चाहे उतनी लंबाई पर cut करें और फोल्ड करके सिए तो ऐसा ही लुक नहीं मिलता है। तो मैं आपको दिखाऊँगी कैसे असली हेम को बनाए रखते हैं jeans की लंबाई बदलते हुए भी। शुरू करने से पहले चलो मैं दिखाती हूँ क्या टूल्स चाहिए इस प्रयोजन के लिए। हमें सिलाई मशीन चाहिए, कैंची, सिलाई निकालने का सीम रिपर, पिंस, चौक। सबसे महत्वपूर्ण मैचिंग धागा जो आपके jeans पर इस्तेमाल किया गया है। ये नॉर्मल धागे से ये थोड़ा मोटा है। आमतौर पर डेनिम्स या मोटे कपड़े पर इस्तेमाल किया जाता है। अगर संभव हो तो ये इस्तेमाल करें ताकि ऐसा ही लुक मिले जो आप यहाँ देख रहे हो। मगर आपको यह धागा ना मिले तो आपका नॉर्मल धागे का इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे पहले चाहे उतनी लंबाई मार्क करें। आप अपने बॉडी से माप ले सकते हो या आपकी एक jeans जो अच्छी तरह से फिट है उसका माप ले सकते हैं या पैंट पहन के चाहे उतनी लंबाई पर फोल्ड करें। यह मुझे 36.5 इंच लंबाई चाहिए तो कमर से 36.5 इंच माप ले और मार्क करें। अब आपको अपना लंबाई मिल गया है तो हेमलाइन से माप ले इस मार्किंग तक। 3.5 इंच है तो पूरे में हेमलाइन से 3.5 इंच मार्क करें। वैसे ही दूसरे साइड करें। ये चाहिए उतनी लंबाई है। अब एक इंच ऊपर मार्क करें। अब हेम का एज एक इंच मार्किंग की लाइन पर रखें और पिन करें। और हम यहाँ हेम के एज पर सिलाई करेंगे। चारों ओर कपड़ा टर्न करें ऐसे। सुनिश्चित करें कि हेम का एज ऊपर की लाइन पर ही रहे। और यहाँ भी महत्वपूर्ण है कि सीम्स साथ रखें, हेम लाइन का और या ऊपर के साथ रखें और फिर पिन अप करें। सीम्स सही तरह से मैच हो रहे हैं, ऐसे चारों ओर करें।
सुनिश्चित करें दूसरे साइड का सीम भी सही तरह से मैच हो रहा है। अब हम यहाँ सिलाई करेंगे, यानी हेम के एज पर। तो चलो शुरू करते हैं सिलाई करना। नॉर्मल सिलाई के लिए मैं ये धागे का इस्तेमाल करूँगी, पर बाद में ऊपर stitch के लिए मैं ये मोटे धागे का इस्तेमाल करूँगी। सिंगल फुटर डालें। अब यहाँ सिलाई करें चारों ओर, शुरुआत और अंत में लॉक करें। मैं यहाँ सीम से शुरू करूँगी ताकि सीम सही तरह से साथ रहे। थोड़ा थोड़ा करें।
Are you passionate about starting your own business in the fashion industry? Join our online sewing classes at savisfashionstudio.com. You can learn in the comfort of your home at your convenient time to sew professionally for your clients with our easy methods and professional techniques. Learn this beautiful skill and make your passion your profession.
आपको इस कपड़े पर सिलाई नहीं करना है, इस नीचे वाले कपड़े पर होना चाहिए, पर हेम के एज पर। अब मैंने यहाँ सिलाई की है चारों ओर, ऐसा दिखेगा दूसरी तरफ से। अब क्या करना है, यानी आधे इंच दूर मार्क करें अभी जो सिलाई की उससे, यानी आपके दाएं तरफ, और एक्स्ट्रा कपड़ा cut कर दे। सिलाई से आधा इंच मार्क करें चारों ओर। अब अपना सीज़र ले और आधे इंच मार्क पर cut करें। अगर कठिन लगे चारों लेयर साथ में cut करना तो पहले दो लेयर cut करें। अब आपको परिधान के अंदर भी उतना ही नीट चाहिए जितना कि बाहर होता है, तो हम ये सीम को छिपा देंगे। वो करने के लिए बस ये stitch खोले जो असली सिलाई है, सीम रिपर का इस्तेमाल करते हुए।
सिलाई निकालने का बहुत ही काम लगता है, पर वास्तव में यह बहुत ही महत्व है अच्छा फिनिश देने के लिए और आसान है यह सीम रिपर के साथ। हम बस खोल सकते हैं थोड़ा ये खोलने के बाद। तो चारों ओर stitch निकाले, सभी ढीले धागे को निकाले। अब इस सीम को खोले और यह सीम अलाउंस को अंदर धकेले, यानी खुले एज अंदर, और उसके ऊपर फिर से फोल्ड करें। तो राइट साइड से ऐसा है, खुले एज अंदर छिप गए और फिर आप यहाँ अंदर फोल्ड कर रहे हैं। यहाँ असली सिलाई थी जो हमने अभी पहले निकाला। एक बार आप खुले एजेस ढक ले, आप फिर से वही मार्क लाइन पर सिलाई करेंगे। आप चारों ओर सिलाई करेंगे। ये सीने से पहले रेगुलर फुटर डालें, खुले एज अंदर ढकेले और सीम को फोल्ड करें और पिन अप कर ले चारों ओर अगर आप चाहे तो। शुरुआत और अंत पर लॉक करें। और जब आप साइड सीम पर आए, अगर आप देखें कि वह बहुत ही मोटा हो गया है तो आप यहाँ थोड़ा सीम cut कर सकते हो खुले एजेस पर। अब वह आसान होगा फोल्ड करना। साइड सीम पर थोड़ा कठिन होगा क्योंकि वह मोटा होता है। अगर आपको कठिन लगे तो फूटर उठाए, कपड़ा एडजस्ट करें और फिर से फूटर रखें और धीरे से वहाँ सिलाई करें। मैं वही लाइन पर सिलाई कर रही हूँ जहाँ असली सिलाई की लाइन थी। तो ये एक है जो हमने अभी फिनिश किया, तो ऐसा दिखेगा राइट साइड से और अंदर से ऐसा दिखेगा। और ये अभी करना है तो दूसरे पैर पर भी वैसा ही करें। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और ज़्यादा क्लासेस के लिए लॉग ऑन करें हमारे वेबसाइट पर savis fashion studio dot com पर। मेरे अगले क्लास में आपको दिखाऊंगी कैसे बटन होल करते हैं इस मशीन का इस्तेमाल करते हुए। जल्द ही फिर मिलेंगे मेरे अगले क्लास में, तब तक हैप्पी sewing.